Hello everyone, welcome you all in GDC. मैं गौतम कुमार। आज हम लोग ESIC PHARMACIST MARATHON में फार्माकोलॉजी सब्जेक्ट का टॉपिक जो है अमीनोग्लाइकोसाइड एंड फ्लोरोक्विनोलोन्स से रिलेटेड टोटल 30 क्वेश्चंस को क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। यानी कि मैराथन सीरीज पार्ट 133 में फार्माकोलॉजी का जो हमारा टॉपिक आज का होने वाला है वो है अमीनोग्लाइकोसाइड एंड फ्लोरोक्विनोलोन्स एंटीबायोटिक्स। तो एंटीबायोटिक्स यानी कीमोथेरेपी वाला आपने यूनिट्स में इनको क्या किया होगा, डिस्कस किया होगा। और 30 क्वेश्चंस एज लाइक प्रीवियस जितने भी हम लोगों ने क्लासेस में क्वेश्चंस को सॉल्व किया है एक्सप्लेनेशन के साथ, जो आपके लिए बहुत ही ज्यादा यूजफुल और फ्रूटफुल होने वाला है, उनको हम क्या कर रहे हैं, स्टार्ट कर रहे हैं। तो come to the first question. पहला क्वेश्चन हमारा क्या है जी, which antibacterial drug are drug of choice during pregnancy. इनमें से कौन से ऐसे एंटीबैक्टीरियल ड्रग हैं जिनको ड्रग ऑफ चॉइस के रूप में हम क्या करते हैं, यूज करते हैं ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। प्रेगनेंसी के टाइम में ड्रग ऑफ चॉइस के रूप में कौन से ड्रग को हम यूज करते हैं, फ्लोरोक्विनोलोन्स, टेट्रासाइक्लिन, एम्पीसिलिन, डॉक्सीसाइक्लिन। तो बताइए, अगर हमें एंटीबैक्टीरियल ड्रग्स की प्रॉपर्टी चाहिए और प्रेगनेंसी का टाइम है तो उस केस में कौन से ड्रग होंगे, तो फ्लोरोक्विनोलोन्स ड्रग को हम ब्लाइंड थेरेपी ड्रग कहते हैं। ब्लाइंड थेरेपी मतलब ऐसा नहीं कि अंधों को ठीक करने के लिए, ब्लाइंड थेरेपी का मतलब है कि हम किसी भी पर्पस में इसको हम क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। अगर हमें थोड़ा सा भी शक है कि एंटीबैक्टीरियल यानी कि बैक्टीरियाज के कारण यहाँ पर इन्फेक्शन हुआ है या कुछ प्रॉब्लम्स है, तो बगैर कुछ, कुछ सोचे हम क्या करते हैं, फ्लोरोक्विनोलोन्स ड्रग को प्रिस्क्राइब कर देते हैं। तो फ्लोरोक्विनोलोन्स यहाँ पर क्या हो जाएगा जी, ड्रग्स यूज होंगे, क्योंकि सर यार ये सबसे ज्यादा इजीली कन्वीनियंट ड्रग है किसी भी, अ, इन्फेक्शन को जो बैक्टीरिया से रिलेटेड है उनको ट्रीटमेंट करने के लिए। ठीक है, तो drug used during pregnancy, pregnancy के दौरान जो ड्रग्स हैं वो है sulphonamide, aminoglycoside, fluoroquinolones, erythromycin, metronidazole, tetracycline, ribavirin, <coughs> griseofulvin और क्लोरामफेनिकॉल। कैसे याद करेंगे, तो safe moms take really good care. क्या कह रहा भाई, safe mom takes really good care, ऐसे करके इसको हम क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। ये वो ड्रग्स हैं जो प्रेगनेंसी के टाइम में क्या करते हैं स्टूडेंट, यूज होते हैं। ठीक है, चलिए next question, which of the following drug act in both 30S and 50S ribosomal subunit and inhibits it. Next question क्या है, which of the following drug act in the both 30S and 50S ribosomal subunit, यानी प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर ड्रग है, 30S और 50S दोनों राइबोसोम पे जाकर के एक्ट करते हैं। एंटीबैक्टीरियल ड्रग्स में आपने इसको पढ़ा होगा। तो कौन से ड्रग हैं जो दोनों साइड पे बाइंड करते हैं जी, स्ट्रेप्टोग्रामिन्स, अमीनोग्लाइकोसाइड, बेसिट्रेसिन और क्लोरामफेनिकॉल। कौन से ड्रग हैं जो प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर हैं और 30S और 50S दोनों, अ, आपका जो राइबोसोमल साइट है वहां पे जाकर के एक्ट होते हैं। तो सर यहाँ पे हमारा जो ड्रग है वो अमीनोग्लाइकोसाइड है। चार ड्रग्स होते हैं स्टूडेंट जो प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर होते हैं, अमीनोग्लाइकोसाइड होते हैं, टेट्रासाइक्लिन होते हैं, क्लोरामफेनिकॉल होते हैं और आपका एक जो है, अ, इरिथ्रोमाइसिन यानी कि मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक्स। ये चारों ड्रग्स क्या होते हैं स्टूडेंट, अ, प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर्स में आते हैं। तो अमीनोग्लाइकोसाइड आपको क्या मिलेंगे कि दोनों साइड पे, चाहे वो 30S हो चाहे वो 50S पे। तो याद आपको क्या रखना है, अगर मैं बात करूं एट 30 पे अमीनोग्लाइकोसाइड और टेट्रासाइक्लिन ड्रग्स बाइंड करते हैं, क्लियर हो गया 30 एस पे। और आपका 50 एस पे कौन बाइंड करता है? स्ट्रेप्टोग्रामिन, क्लोरामफेनिकॉल, एरिथ्रोमाइसिन, लिंकोसामाइड, लिनेजोलाइड जो 50 एस पे बाइंड करते हैं। तो याद रखना कौन से 30 एस पे बाइंड करते हैं, कौन 50 एस पे बाइंड करते हैं, दोनों में ये क्या करते हैं, बाइंड कौन करते हैं। तो अमीनो और इनका मैकेनिज्म ऑफ एक्शंस भी आपको मालूम है, mRNA misreading, tRNA attachment, peptide bond formation और चैन एलोंगेशन, इन चार प्रोसेस को ये ड्रग क्या करते हैं, इनहिबिट करते हैं। Next question, fluoroquinolones are bactericidal which act on gram negative bacteria by the following mechanisms. क्या करा बेटा, फ्लोरोक्विनोलोन्स जो आपके ड्रग्स हैं स्टूडेंट, ये क्या है, बैक्टीरिसाइडल है, यानी बैक्टीरिया को इनहिबिट करने के लिए, बैक्टीरिया को किल करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। Which act on gram negative bacteria, कहां पे एक्ट होते हैं, ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया पे एक्ट होते हैं बाय द फॉलोइंग मैकेनिज्म्स। ये अलग अलग मैकेनिज्म्स के थ्रू क्या होते हैं, एक्ट होते हैं। तो fluoroquinolones are bactericidal which act on gram negative gram bacteria by the following mechanism. बताइए फ्लोरोक्विनोलोन्स का मैकेनिज्म ऑफ एक्शंस क्या है? ग्राम नेगेटिव के केस में, ग्राम पॉजिटिव के केस में अलग मैकेनिज्म ऑफ एक्शंस मैंने आपको बताया था, ग्राम नेगेटिव्स में अलग होते हैं। Inhibiting cell wall synthesis, inhibiting DNA gyrase, inhibiting DNA gyrase and topoisomerase 3 and inhibiting topoisomerase 4। किसको टारगेट करते हैं जी fluoroquinolone in case of DN gram negative bacteria? तो देखिए अगर मैं बात करूं तो ग्राम नेगेटिव के केस में फ्लोरोक्विनोलोन्स क्या करते हैं, डीएनए गायरेज एंजाइम को इनहिबिट करते हैं, और ग्राम पॉजिटिव के केस में टोपोआइसोमरेज 4 को इनहिबिट करते हैं। ये पॉइंट आपको याद रखना है, DNA gyrase in case of gram negative और topoisomerase 4 in case of gram positive, ये पॉइंट याद रखना। तो डीएनए गायरेज यहां पर करेक्ट आंसर होगा क्योंकि ये क्या है, ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया पूछा जा रहा है, दैट्स वाई ऑप्शन बी यहां पर क्या हो जाएंगे स्टूडेंट, करेक्ट हो जाएंगे। याद रखना ग्राम पॉजिटिव के केस में हम टोपोआइसोमरेज 4 को इनहिबिट करता है, कौन सा ड्रग, फ्लोरोक्विनोलोन्स कैटेगरीज के जो ड्रग्स होते हैं, और ग्राम नेगेटिव के केस में डीएनए गायरेज एंजाइम को क्या करते हैं, टारगेट करते हैं। तो फ्लोरोक्विनोलोन्स और बैक्टीरिसाइडल, बैक्टीरिसाइडल यानी बैक्टीरिया को इनहिबिट नहीं, बैक्टीरिया को कंप्लीट रूप से किल्ड करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होंगे। They inhibit the bacterial enzyme DNA gyrase and topoisomerase 4, ये डीएनए गायरेज एंजाइम और टोपोआइसोमरेज 4 दोनों एंजाइम को टारगेट करते हैं। DNA gyrase in case of gram negative and DNA topoisomerase in case of gram positive bacteria, आपको याद रखना है। Next question, aminoglycoside recommended <coughs> recommended for topical use eye skin uh, and include the following except. Aminoglycoside के कुछ ऐसे ड्रग्स होते हैं जिनको हम टॉपिकली यूज करते हैं ना, यानी उनको रेकमेंड किया जाता है कि आप उनको क्या कीजिए, टॉपिकली यूज कीजिए, एक्सेप्ट देन समवन। यहां पर कुछ एक्सेप्शन दिया गया जैसे नियोमाइसिन, जेंटामिसिन, फ्रेमाइसेटिन, पैरोमाइसिन, ये चार ड्रग्स यहां पर दिए गए स्टूडेंट, जिनमें से ये पूछा जा रहा है कि कौन से ड्रग्स को हम टॉपिकली यूज नहीं करते हैं, ठीक है ना। तो एक ट्रिक्स है जी, <coughs> नॉट फॉर पेरेंटल। मैक्सिमम जो ड्रग्स होते हैं, देखो एमिनोग्लाइकोसाइड कैटेगरी के ड्रग हम ओरली दे नहीं सकते हैं, क्योंकि अगर ओरली हम देंगे तो उनकी क्या हो जाएगी जी, हाइड्रोफिलिसिटी बहुत ज्यादा होती है, तो ड्रग का एब्जॉर्प्शन बहुत कम होता है। तो ड्रग को हम एमिनोग्लाइकोसाइड के केस में हम क्या करते हैं, बेसिकली पेरेंटरली यूज करते हैं। कैसे यूज करते हैं, पेरेंटरल रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन से दिया जाता है। लेकिन दो ऐसे ड्रग हैं जिनको हम पेरेंटरली नहीं दे सकते हैं, दो ऐसे ड्रग हैं जिनको हम पेरेंटरली नहीं दे सकते हैं, उसको हम कैसे याद करते हैं, नॉट फॉर पेरेंटरल, यानी कि एमिनोग्लाइकोसाइड का वो ड्रग नॉट फॉर पेरेंटरल, नॉट से नियोमाइसिन, फॉर से फ्रेमाइसेटिन। ये दो ड्रग्स जो है वो पेरेंटरली नहीं दिए जाते, ओरली तो हम दे नहीं सकते, पेरेंटरल दे नहीं सकते, तो अब कैसे देंगे, टॉपिकल यूज करेंगे। क्लियर हो गया, कैसे याद करेंगे? तो दो ऐसे अमीनोग्लाइकोसाइड, अगर ये टॉपिक्स आपका लाइव क्लासेस में नहीं भी हुआ है तो मैं आपको ट्रिक्स यहाँ पर दे रहा हूँ, इन चीजों से आप क्या कर सकते हो, क्वेश्चंस वहां पर एग्जाम में क्या कर सकते हो स्टूडेंट, सॉल्व कर सकते हो। क्या मैंने बताया, not for parenteral aminoglycoside, orally हम नहीं यूज करते अमीनोग्लाइकोसाइड को, तो पेरेंटरली not for parental करके हमें याद करना है। Not for में हो जाएगा नियोमाइसिन और फ्रेमाइसेटिन। क्लियर हो गया, समझ में आ गया। जेंटामिसिन के पास दोनों प्रॉपर्टीज है, इसलिए जेंटामिसिन भी यहां पर यूज होंगे। पैरेमोमाइसिन कभी भी टॉपिकली यूज नहीं होगा। यहां पर एक्सेप्शन पूछा गया था, that's why option D यहां पर क्या हो जाएगा स्टूडेंट, करेक्ट आंसर हो जाएगा फॉर this question. Clear हो गया, कैसे याद करना है? तो अमीनोग्लाइकोसाइड मैक्सिमम सर पेरेंटरली यूज होते हैं, ओरली यूज नहीं होते हैं। जेंटा आपका नियोमाइसिन फ्रेमाइसेटिन टॉप अपना पेरेंटरली यूज नहीं होते हैं, तो इनको हम टॉपिकल यूज करते हैं। जेंटामिसिन को भी हम टॉपिकली यूज कर सकते हैं, लेकिन पारोमोमाइसिन तो कभी भी टॉपिकली यूज नहीं होगा। तो पारोमोमाइसिन ओरल फॉर्मुलेशंस है, ओरली यूज होंगे for the treatment of intestinal amoebiasis. Intestinal amoebiasis के लिए क्या होते हैं, यूज होते हैं। जीआरडीएसएस के लिए यूज होते हैं। इन सब चीजों के लिए जेंटामिसिन आई ड्रॉप्स है तो टॉपिकल है, नियोमाइसिन आपका टॉपिकल स्किन इन्फेक्शन है, फ्रेमाइसिन आपका सिस्टमिक एडमिनिस्ट्रेशन है। तो पारोमोमाइसिन को हम ओरली यूज कर रहे हैं, ये एक्सेप्शंस में आ जाते हैं। Which of the following is not an aminoglycoside antibiotics, इनमें से कौन से ऐसे ड्रग है जो अमीनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक्स के अंडर में नहीं आते हैं? क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन से ऐसे ड्रग हैं जो एंटीबायोटिक्स अमीनोग्लाइकोसाइड के कैटेगरीज में नहीं आते हैं। ऑप्शन स्ट्रेप्टोमाइसिन, जेंटामाइसिन, एमिकेसिन और मिट्रामाइसिन। कौन से ऐसे ड्रग हैं जी जो आपके अमीनोग्लाइकोसाइड कैटेगरीज में नहीं आते हैं? तो एक ट्रिक्स है बेटा कि एक जेंट्स था यानी जेंटामिसिन, उसने एक स्ट्रिप लिया स्ट्रेप्टोमाइसिन मेडिसिन का, उसको खाया तो वो क्या हो गया भाई, काना हो गया, केनामाइसिन, मीका की तरह दिखने लगा, एमिकेसिन आपका इसमें ड्रग आ जाएगा। और क्या हो गया भाई, उसकी एक सिस्टर थी सिसोमाइसिन, वो एक नेता थी नेटलीमाइसिन, उसने क्या किया, चलो हम उसके ऊपर केस करेंगे। तो जब केस करने गई तो उसको एक कोबरा ने डस लिया, टोबरामाइसिन। सारे रूल्स धड़े के धड़े रह गए, है ना, और उनकी फोटो फ्रेम पे चढ़ गई फ्रेमाइसेटिन। उनके लिए न्यू क्या किया भाई, फ्लेवर की अगरबत्ती लगाएगी, नियोमाइसिन, ये आपका क्या हो जाएगा, ड्रग्स हो जाएंगे अमीनोग्लाइकोसाइड कैटेगरीज के। मैंने छोटा सा ड्रग्स है, इसको मैंने क्या करवा दिया, सॉल्व करवा दिया। तो देखिए स्ट्रेप्टोमाइसिन था, जेंटामाइसिन था, एमिकेसिन था, लेकिन मिट्रोमाइसिन नहीं था। एक जेंट्स ने क्या लिया था, स्ट्रिप लिया था। क्लियर हो गया। तो मिट्रामाइसिन से यहां पर क्या हो जाएंगे जी, ये आपका अमीनोग्लाइकोसाइड कैटेगरीज का ड्रग नहीं है सर, ये तो हमारे क्लासिफिकेशन में आए ही नहीं थे। तो gentamicin, sisomicin, tobramycin, kanamycin, streptomycin, netilmicin, amikacin, paromomycin, और आपके इसके अलावा ये क्या है जी, टॉप ब्रांड नेम जो आपका है जी, ये आपका नियोमाइसिन, फ्रेमाइसेटिन जो आपके टॉपिकली यूज होते हैं, ये सारे के सारे सिस्टमिक यूज हैं। जीएसटी का स्नैप किए या टॉप ब्रांड के नए फॉर्मूला ऐसे भी याद कर सकते हैं। मैंने आपको ऐसे याद किया कि एक जेंट्स था, उसने क्या किया भाई, एक स्ट्रिप लिया, उसने खाया तो वो काना बन गया, कैसे दिखने लगा, मिका की तरह। उसकी एक सिस्टर थी सिसोमाइसिन, जो क्या थी भाई, नेता थी, नेटलीमाइसिन, उसको कोबरा ने डस लिया, कोबरामाइसिन, और वो क्या हुआ, सारे के सारे नियम ऐसे ही रह गए, तो नियोमाइसिन, और उसके उसके फोटो जो है वो कहाँ पे चढ़ गए, फ्रेम में। उस सिस्टर का नाम क्या था, पारो, तो पारो हो जाएगा पारोमोमाइसिन। ये आपको याद रखना है, इन ट्रैक्स के थ्रू याद रखना है।
Next question DSSSB pharmacist 2019 से क्वेश्चन पूछा गया है स्टूडेंट इसी टॉपिक से, which is not bacteriostatic antibiotics, इनमें से कौन से एंटीबायोटिक्स बैक्टीरियोस्टैटिक एंटीबायोटिक्स नहीं है, यानी which is not a bacteriostatic antibiotics. आपके ऑप्शन है क्लोरामफेनिकॉल, अमीनोग्लाइकोसाइड, टेट्रासाइक्लिन, सल्फोडायाजीन। क्या हो जाएगा भाई? Which is not a bacteriostatic antibiotics, इनमें से कौन से ऐसे ड्रग हैं जो बैक्टीरियोस्टैटिक नहीं है। बैक्टीरियोस्टैटिक का मतलब है वो ड्रग जो केवल और केवल बैक्टीरिया की ग्रोथ को इनहिबिट करे, कंप्लीट रूप से किल करने के लिए रिस्पॉन्सिबल ना हो, उसके लिए हम बैक्टीरियोस्टैटिक वर्ड यूज करते हैं। और वैसे ड्रग जो बैक्टीरिया को कंप्लीट रूप से किल करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं स्टूडेंट, उसको हम क्या कहते हैं? बैक्टीरिसाइडल ड्रग कहते हैं। तो chloramphenicol, aminoglycoside, tetracycline, sulfadiazine, bacteriostatic इनमें से कौन नहीं है? तो सर हमारा अमीनोग्लाइकोसाइड। अमीनोग्लाइकोसाइड कैसा है? तो सर ये बैक्टीरिसाइडल ड्रग है, ठीक है ना। बाकी सभी के सभी आपके क्या है? बैक्टीरियोस्टैटिक्स के अंडर में आते हैं। क्लियर हो गया। अमीनोग्लाइकोसाइड क्या है जी? तो बैक्टीरियोसाइडल ड्रग है, यानी बैक्टीरिया को कंप्लीट रूप से किल्ड करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। बाकी क्लोरामफेनिकॉल, टेट्रासाइक्लिन और सल्फाडायजीन जो ड्रग है स्टूडेंट, ये क्या कहते हैं? बैक्टीरिया को केवल और केवल उनकी ग्रोथ को इनहिबिट करते हैं, that's why उनको बैक्टीरियोस्टैटिक के अंडर में रखते हैं। फार्मासिस्ट में क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं। तो mechanism of action, protein synthesis inhibitor aminoglycoside है, स्ट्रेप्टोग्रामिन्स है, ये बैक्टीरियोस्टैटिक में टेट्रासाइक्लिन, क्लोरामफेनिकॉल, मैक्रोलाइड, ये आपका प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर ड्रग है, ये बैक्टीरियोस्टैटिक है, बैक्टीरिसाइडल है। वैसे ही सेल वॉल सिंथेसिस इनहिबिटर में ये बैक्टीरिसाइडल है और आपको बैक्टीरियोस्टैटिक कोई नहीं मिलेगा। वैसे ही ड्रग एक्टिंग सेल मेम्ब्रेन में ये बैक्टीरिसाइडल है, ये बैक्टीरियोस्टैटिक कोई नहीं मिलेगा। तो ये आपको एक लिस्ट है, इस लिस्ट को आपको पढ़ करके जाना है कि कौन बैक्टीरिसाइडल ड्रग है और कौन बैक्टीरियोस्टैटिक ड्रग आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रेलवे फार्मासिस्ट 2015 में पूछा गया, वहीं से मैं ये क्वेश्चन लिया हूं। Amikacin mechanism of action is, amikacin का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है? एमिकेसिन क्या है जी? तो सर अमीनोग्लाइकोसाइड कैटेगरीज क्या है? एंटीबायोटिक्स है, प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर ड्रग है, यही ना। तो protein synthesis inhibitor flow flow में निकल गया ना। प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर है, inhibit DNA synthesis, inhibit cell wall synthesis and anti metabolite है ना। तो चलो अभी मैंने आपको इसका आंसर भी बता दिया, क्या हो जाएगा भाई? तो sir amikacin protein synthesis inhibitor. Obvious सी बात है, अभी हम लोगों ने अमीनोग्लाइकोसाइड के बहुत सारे क्वेश्चंस को सॉल्व किए और सभी में हम लोगों ने यही तो देख रहे थे कि अमीनोग्लाइकोसाइड क्या है, प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर ड्रग्स के कैटेगरीज में आते हैं। ठीक है, कितना सिंपल सा क्वेश्चन था। तो ये क्या है भाई? एमिकेसिन सेमी सिंथेटिक डेरिवेटिव है केनामाइसिन का, केनामाइसिन का सेमी सिंथेटिक डेरिवेटिव है, एक सीसोमाइसिन का सेमी सिंथेटिक डेरिवेटिव नेटलीमाइसिन है, और एक आपका <coughs> जो एमिकेसिन है वो केनामाइसिन, सॉरी एमिकेसिन जो है वो सेमी सिंथेटिक डेरिवेटिव है किसका? केनामाइसिन का। तो दो ड्रग सेमी सिंथेटिक हैं जी, एक आपका एमिकेसिन और एक आपका आ, जो नेटलीमाइसिन है। बाकी सबके सब क्या है जी आपके नेचुरल ड्रग हैं। थर्टी एस पे जाकर के बाइंड करते हैं राइबोसोम सब यूनिट पे और क्या करते हैं? प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट करते हैं। Next question, the anti microbial agent recommended in confirmed cases of plague is. Plague के केस में, यानी अगर हमें पता चल गया कि सामने वाले को एक डिजीज हुआ है और डिजीज का नाम क्या है, प्लेग है, तो कौन से एंटीबायोटिक्स जो है वो डॉक्टर उनको प्रिस्क्राइब करता है, यानी कौन से एंटीबायोटिक्स डॉक्टर उनको देने के लिए कहता है? टेट्रासाइक्लिन, कोट्रीमोक्साजोल, स्ट्रेप्टोमाइसिन, क्लोरामफेनिकॉल। क्या हो जाएगा? The anti microbial agent recommended in confirmed case of plague. Plague के केस में कौन से एंटीबायोटिक्स दिया जाता है? टेट्रासाइक्लिन, कोट्रीमोक्साजोल, स्ट्रेप्टोमाइसिन और क्लोरामफेनिकॉल्स। बताइए कौन से ड्रग्स होंगे यहाँ पर? तो सर यहाँ पर हमारा जो स्ट्रेप्टोमाइसिन ड्रग्स हैं, यानी अमीनोग्लाइकोसाइड के कैटेगरीज का ये ड्रग है बेटा स्ट्रेप्टोमाइसिन, इसको हम, अ, बेसिकली यूज करते हैं ड्रग ऑफ चॉइस में, कहाँ पर? प्लेग के केस में। किस केस में? प्लेग के केस में, आपको याद रखना है इस पॉइंट को। तो स्ट्रेप्टोमाइसिन रैपिडली <coughs> क्यूरेटिव है, save, uh, within seven to twelve days <coughs> alone और कंबाइंड विद टेट्रासाइक्लिन। ये हम अकेले भी ड्रग यूज कर सकते हैं या तो कॉम्बिनेशन में भी यूज कर सकते हैं, किसके साथ? टेट्रासाइक्लिन के साथ। It is employed only in confirmed cases. ये कहां पर? कंफर्म केस में ही हम इसको यूज करेंगे, यानी जब हम बिल्कुल अश्योर हो जाएंगे कि सामने वाले पेशेंट को प्लेग हुआ है तभी हम इन ड्रग्स को यूज करेंगे, अदरवाइज इन ड्रग्स को हम यूज नहीं करेंगे। Tetracycline alone have been more commonly used for the mass treatment of suspected cases during an epidemic. In addition to streptomycin, other drug used as a, uh, ciprofloxacin and doxycycline. यानी कि इस केस के अलावा सिप्रोफ्लोक्सासिन और डॉक्सीसाइक्लिन को भी हम क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एमपीपीएससी फार्मेसी 2023, यानी इसी साल एमपीपीएससी यानी जो हमारा, अ, एम, एम, एमपीएससी जो हमारा, अ, फार्मासिस्ट का एग्जामिनेशन हुआ था उसमें यह क्वेश्चन पूछा गया इसी साल, which of the following statement is true regarding aminoglycoside antibiotics. इनमें से कौन से स्टेटमेंट जो है वो ट्रू है, किससे रिलेटेड? अमीनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक्स से related. Aminoglycoside antibiotics are bacteriostatic in nature. Aminoglycoside antibiotics जो होते हैं वो कैसे होते हैं? बैक्टीरियोस्टैटिक इन नेचर होते हैं, यानी बैक्टीरिया को कंप्लीट रूप से किल्ड नहीं करते हैं, केवल और केवल क्या करते हैं, इनहिबिट करते हैं ग्रोथ को। Aminoglycoside antibiotics are more effective in alkaline medium. Aminoglycoside alkaline medium में ज्यादा इफेक्टफुल होते हैं, ये पूछा बताया जा रहा है। Anaerobic bacteria are more sensitive to aminoglycoside. जो एनारोबिक बैक्टीरिया होते हैं, यानी वैसे बैक्टीरिया जिनको ऑक्सीजन की, आ, <clears throat> रिक्वायरमेंट नहीं होती है अपनी लाइफ को सर्वाइव करने के लिए या तो एटीपी के फॉर्मेशन करने के लिए, तो उन बैक्टीरियाज के केस में एमिनोग्लाइकोसाइड जो है वो बेस्ट ड्रग माने जाते हैं। और next question, aminoglycoside antibiotics interfere with the cell division of the bacteria. ये जो एमिनोग्लाइकोसाइड है वो सेल डिवीजन को टारगेट करते हैं, तो सर सेल डिवीजन को तो टारगेट करते नहीं है, प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर है, तो बताइए ना कौन से ड्रग ऑप्शन सही होंगे। तो सर यहां पर जल्दी से कमेंट कीजिए, है ना, थोड़ा सा फास्ट हो रही है चीजों को, कमेंट कीजिए जल्दी से, क्या होंगे करेक्ट आंसर। तो सर आपके एमिनोग्लाइकोसाइड जो है वो अल्कलाइन मीडियम में क्या है जी, मोर इफेक्टफुल है, इंपैक्टफुल है। ये पॉइंट आपको याद रखना। अमीनो जो जितने भी अमीनोग्लाइकोसाइड है बेटा वो क्या है जी, बैक्टीरिसाइडल है। तो पहला स्टेटमेंट तो गलत है, ये बैक्टीरियोस्टैटिक नेचर का बोल रहा है, अभी हमने एक क्वेश्चन सॉल्व किया था। एनारोबिक बैक्टीरिया के लिए केवल सेंसिटिव है क्या? नहीं, ऐसा भी नहीं है, तो इसलिए सी भी गलत है। Aminoglycoside cell, cell wall synthesis को तो टारगेट ही नहीं करते हैं सर, प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर है, दैट्स वाई ऑप्शन डी भी गलत है। तो ये वाला ऑप्शन क्या है, अल्कलाइन पीएच पर ये क्या होते हैं, ज्यादा इंपैक्टफुल होते हैं। तो all aminoglycoside are bactericidal and more effective at alkaline pH. Alkaline pH पर क्या है ड्रग्स मोर इंपैक्टफुल है। These are the group of natural and semi synthetic antibiotics having poly basic amino groups, इनके पास पॉलीबेसिक अमाइनो ग्रुप्स प्रेजेंट होते हैं, linked glycosidically to two और मोर अमाइनो शुगर रेसिड्यूज।
All aminoglycoside produced by the soil actinomycetes, soil actinomycetes जो हमारे होते हैं उनसे ये क्या करते हैं, हम प्रोड्यूस करते हैं। ये प्रोटीन सिंथेसिस को टारगेट करते हैं, थर्टी एस राइबोसोम पे जाकर के बाइंड करते हैं। और रेजिस्टेंट की अगर बात की जाए तो एनारोबिक बैक्टीरिया इनसे रेजिस्टेंट होते हैं, यानी एनारोबिक बैक्टीरिया को तो आपको अमीनोग्लाइकोसाइड कुछ कर भी नहीं पाएगा, नेचुरली रेजिस्टेंट है, यानी वो नहीं मरेंगे इन अमीनोग्लाइकोसाइड कैटेगरीज के ड्रग से। इसरो फार्मासिस्ट 2021 का क्वेश्चन है, the drug amikacin is derived from. ISRO का क्वेश्चन है जी, the drug amikacin is derived from. Amikacin जो ड्रग है वो किन से डिराइव्ड होता है? एमिकेसिन, केनामाइसिन, सिसोमाइसिन, जेंटीमिसिन और नियोमाइसिन। अभी मैंने आपको बताया था कौन से होंगे। <coughs> तो एमिकेसिन अभी हमने पढ़ा भी था, अभी हमने जब सॉल्व करा थे क्वेश्चन तो वहां पर ये आया भी था options. The drug amikacin is derived from ISRO pharmacy 2021 का क्वेश्चन है, कहां से होंगे? तो सर केनामाइसिन से, केनामाइसिन से एमिकेसिन है और सिसोमाइसिन से नेटलीमाइसिन है, दो ही सेमी सिंथेटिक डेरिवेटिव है, बाकी सबके सब क्या है जी, नेचुरल अमीनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक्स है। तो याद रखना केनामाइसिन एमिकेसिन से, तो amikacin semi synthetically derivative of kanamycin, it has widest antibacterial spectrum among the aminoglycoside. दूसरे अमीनोग्लाइकोसाइड सेमी सिंथेटिकली यानी कि हम अपने अकॉर्डिंग उसको प्रिपेयर्ड किए हैं और हम, हम चाहेंगे कि इनके पास स्पेक्ट्रम ऑफ एक्टिविटी क्या हो, ज्यादा हो। स्पेक्ट्रम ऑफ एक्टिविटी का मतलब होता है कि मैक्सिमम स्ट्रेन ऑफ बैक्टीरिया को क्या करे, टारगेट करे, यानी ग्राम पॉजिटिव को भी टारगेट करे, gram negative type of bacteria को भी टारगेट करे, उसे हम क्या कहते हैं, ब्रॉड स्पेक्ट्रम ऑफ एक्टिविटी कहते हैं, ठीक है ना। <coughs> चले नेक्स्ट क्वेश्चन। सर फार्मासिस्ट की प्रिपरेशन करना है, ईएसआईसी की प्रिपरेशन करना है और हमें क्या चाहिए, बुक्स चाहिए। तो बुक्स आपके लिए सबसे बेस्ट जो है बेटा वो क्या है, theory pharmacist at your finger tips. बहुत अच्छी बुक्स है, बिल्कुल फुल्ली कलर्ड है, लेटेस्ट सिलेबस के बेस पर है, की पॉइंट्स को हाईलाइट किया गया है, लेटेस्ट, इसके अलावा स्टूडेंट फ्रेंडली बनाया गया है, सारे टॉपिक्स को कवर किए गए हैं, इजीली अवेलेबल है कहां पर, GDC CLASSES APP है। इसके अलावा 6000 क्वेश्चंस का बंच है फार्मासिस्ट जो डिफरेंट स्टेट में लिए गए हैं, प्रीवियस ईयर के भी क्वेश्चंस हैं और बाकी दूसरे भी क्वेश्चंस हैं जो आप objective pharmacist exam at your finger tips books में आप इजीली गेन कर सकते हो। तो ये तो फार्मासिस्ट के पास होना चाहिए, यानी जो फार्मासिस्ट की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, जो ईएसआईसी की प्रिपरेशन करना चाहते हैं अपकमिंग भी ईयर्स में, इनके पास ये बुक्स का होना बहुत जरूरी है। थ्योरी बुक्स, जो थ्योरी हमारा जो GPAT, theory pharmacist finger tips जो है आपका, वो तो आपके पास होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which type of diuretics cause ototoxicity, यानी कौन से डायरेटिक्स ड्रग हैं जो ऑटोटॉक्सिसिटी कॉज करते हैं। ऑटोटॉक्सिसिटी का मतलब होता है हियरिंग लॉस, सुनाई कम देना, बहरा हो जाना, है ना, सुनाई कम देना क्या कहलाता है, ऑटोटॉक्सिसिटी कहलाता है। तो which type of diuretics cause ototoxicity when used in conjunction with aminoglycoside, यानी अमीनोग्लाइकोसाइड के साथ कौन से डायरेटिक्स को हम यूज करेंगे तो हमें ऑटोटॉक्सिसिटी इफेक्ट देखने को मिलेंगे साइड इफेक्ट के रूप में, यानी कि सुनाई पेशेंट को कम देना लगेगा। High ceiling diuretics, potassium sparing diuretics, thiazide diuretics और कार्बोनिक एनहाइड्रेज इनहिबिटर्स।
तो which type of diuretics cause ototoxicity when used in conjunction with aminoglycoside? Aminoglycoside के जब साथ हम यूज करेंगे, high ceiling diuretics, potassium sparing diuretics, thiazide diuretics और कार्बोनिक एनहाइड्रेज इनहिबिटर। तो सर यहाँ पर हाई सीलिंग डायरेटिक्स जो हमारा होंगे उनको अगर हम अमीनोग्लाइकोसाइड कैटेगरीज के साथ यूज करेंगे तो उस केस में पेशेंट को एक साइड इफेक्ट मिलेगा, उनकी सुनाई कम देने लगेगी, हियरिंग लॉस होगा, यानी कि ऑटोटॉक्सिसिटी देखने को मिलेंगे। याद रखना बेटा, फ्रूसेमाइड को अमीनोग्लाइकोसाइड के साथ देंगे तो ऑटोटॉक्सिसिटी बढ़ेगा, फ्रूसेमाइड को थायाजाइड के साथ देंगे तो क्या होगा, हाइपोकैल्मिया यानी कि पोटासियम का लेवल कम होंगे। फ्रूसेमाइड को थायाजाइड और लिथियम के साथ यूज करेंगे तो सोडियम और लिथियम का रीअब्जॉर्प्शन क्या होगा, इंक्रीज होगा। लिथियम टॉक्सिसिटी उस केस में हो सकती है। फ्रूसेमाइड को अगर एनएसएआईडी के साथ दोगे तो डिमिनिश इफेक्ट। फ्रूसेमाइड क्या है, हाई एफिकेसी आपका डायरेटिक्स है जी, हाई सीलिंग डायरेटिक्स है। फ्रूसेमाइड को अगर आप एसी इनहिबिटर के साथ दोगे तो बैलेंस्ड इफेक्ट देखने को मिलेगा। और ये आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको हाई सीलिंग डायरेटिक्स के साथ याद रखना है कि दूसरे ड्रग के साथ अगर हम उनको कॉम्बिनेशन में यूज करेंगे तो कौन कौन से साइड इफेक्ट देखने को मिलेंगे। Next question, which drug is first generation of fluoroquinolones? इनमें से कौन से ऐसे ड्रग है जो फर्स्ट जनरेशन फ्लोरोक्विनोलोन्स कैटेगरीज में आते हैं? Pefloxacin, norfloxacin, levofloxacin, both A and B, ठीक है ना। तो कैसे याद करते हैं भाई फ्लोरोक्विनोलोन्स, यानी कि <clears throat> याद करते हैं कि कॉप यानी कि आ, क्या किया भाई, नोरा फतेही को कॉप लेकर के, यानी नॉरफ्लोक्सासिन, सिप्रोफ्लोक्सासिन, ओफ्लोक्सासिन एंड पेफ्लोक्सासिन, ये चार ऐसे ड्रग हैं स्टूडेंट जो फर्स्ट जनरेशन फ्लोरोक्विनोलोन्स कैटेगरीज में आते हैं, ठीक है ना। कैसे याद करते हैं, नोरा फतेही एक एक्ट्रेस है, उसको किसने लेकर के गया, कॉप, कॉप मतलब पुलिस। तो नोरा फतेही यानी नॉरफ्लोक्सासिन, सी से सिप्रोफ्लोक्सासिन, ओ से ओफ्लोक्सासिन एंड पी से पेफ्लोक्सासिन, यानी नॉरफ्लोक्सासिन और पेफ्लोक्सासिन दोनों क्या है सर, फर्स्ट जनरेशन ड्रग है। That's why A and B क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शंस हो जाएगा, ठीक है ना, पेफ्लोक्सासिन, नॉरफ्लोक्सासिन। इसके अलावा आपका सिप्रोफ्लोक्सासिन और ओफ्लोक्सासिन भी फर्स्ट जनरेशन है। तो नोरा फतेही को कॉप ने लेकर के गया, ऐसे करके याद रखना है। सेकंड जनरेशन में आपका सारे ड्रग आ जाएंगे, लिवोफ्लोक्सासिन, मॉक्सीफ्लोक्सासिन, लोमीफ्लोक्सासिन, स्पारफ्लोक्सासिन, गेमीफ्लोक्सासिन और प्रालीफ्लोक्सासिन यहां पर आपको याद रखना है। चलिए next question, aminoglycoside produce following adverse effect except. Aminoglycoside antibiotics है जो different type of side effect यानी एडवर्स इफेक्ट को कॉज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, एक्सेप्ट then, यहां पर एक्सेप्शन पूछा जा रहा है स्टूडेंट, यानी कि जो नहीं किए जाते, hepatotoxicity, nephrotoxicity, ototoxicity and neurotoxicity. <clears throat> तो अमीनोग्लाइकोसाइड इनमें से कौन से इफेक्ट को कॉज नहीं करते, क्योंकि यहां पर एक्सेप्शन पूछा गया सर, अभी तो हमने सॉल्व किया कि ऑटोटॉक्सिसिटी तो ये कॉज करते हैं, नेफ्रोटॉक्सिसिटी भी ये कॉज करते हैं, तो क्या कॉज नहीं करते, लीवर को डैमेज नहीं करते, न्यूरॉन्स को डैमेज करते हैं, ऑटोटॉक्सिसिटी यानी हियरिंग लॉस करवाते हैं, नेफ्रॉन यानी किडनी को भी डैमेज करते हैं, लेकिन सर लीवर को ये डैमेज नहीं करते, लीवर में कोई इफेक्ट इनको साइड इफेक्ट के रूप में देखने को नहीं मिलता है। कौन से ड्रग को, अमीनोग्लाइकोसाइड कैटेगरी ऑफ ड्रग को, तो ऑप्शन सी यहां पर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, याद रखना। अमीनोग्लाइकोसाइड इंक्लूड एंग्स यानी टोब्रामाइसिन, एमिकेसिन, नियोमाइसिन, जेंटामाइसिन और स्ट्रेप्टोमाइसिन, ये सारे ड्रग्स हैं।
आपको याद रखना है अगेंस्ट होंगे एरोबिक ऑर्गेनिज्म, एनारोबिक तो रेजिस्टेंट लेकर के आते हैं, तो aerobic organisms gram negative mainly bactericidal होते हैं, प्रोटीन सिंथेसिस को टारगेट करते हैं, थर्टी एस सब यूनिट पे बाइंड करते हैं। नेफ्रोटॉक्सिसिटी एंड ओटोटॉक्सिसिटी इनके मेन एडवर्स इफेक्ट के रूप में आता है। साइड इफेक्ट में आपको क्या हो सकता है, न्यूरोटॉक्सिसिटी हो जाता है, <clears throat> एलर्जिक रिएक्शन, नेफ्रोटॉक्सिसिटी, ओटोटॉक्सिसिटी, ये आपको चार और इसमें क्या करना है याद रखना, रिजेम्बल्स यानी उनसे मिलता जुलता एडवर्स इफेक्ट, ठीक है। Next question, which of the following is not excreted in kidney? इनमें से कौन से ड्रग हैं जो किडनी के द्वारा एक्सक्रीट आउट नहीं होंगे? Ciprofloxacin, ofloxacin, levofloxacin and moxifloxacin kidney के द्वारा, है ना। यानी हमने पढ़ा था ना एब्जॉर्प्शन, डिस्ट्रीब्यूशन, मेटाबॉलिज्म, एक्सक्रीशन आपने पढ़ा होगा, तो आपने पढ़ा होगा कि मोस्टली जो ड्रग होते हैं वो रीनल एक्सक्रीशन शो करते हैं, यानी किडनी के द्वारा ड्रग्स क्या होते हैं जी, बॉडी से एक्सक्रीट आउट होते हैं। लेकिन अमीनोग्लाइकोसाइड में कौन से ड्रग हैं जो किडनी के द्वारा एक्सक्रीट आउट नहीं होंगे, आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो सिंपली अगर देखा जाए मॉक्सीफ्लोक्सासिन किडनी के द्वारा एक्सक्रीट आउट नहीं होते हैं, याद रखना। सिप्रो, ओफ्लोक्सासिन, लिवोफ्लोक्सासिन सारे किडनी के द्वारा होते हैं, मॉक्सीफ्लोक्सासिन किडनी के द्वारा यू आ, आ, एक्सक्रीट आउट नहीं होता। और यह भी याद रखना कि मॉक्सीफ्लोक्सासिन को हम एंटी टीबी ड्रग के रूप में भी यूज करते हैं, यानी कि टीबी पेशेंट को भी मॉक्सीफ्लोक्सासिन दिया जाता है। तो दो पॉइंट मॉक्सीफ्लोक्सासिन से आप यहां पर याद रखना। तो ofloxacin excreted largely unchange in the urine, dose need to be reduced in the renal failure, renal failure में डोज रिक्वायर्ड है। Moxifloxacin is another second generation fluoroquinolones, another second generation fluoroquinolones effective against gram positive bacilli. Gram positive जो बैसिलाई बैक्टीरिया होता है, यानी जो राउंड बैक्टीरिया होते हैं, उनमें ये बेसिकली यूज होते हैं। सम एनारोब्स में यूज होते हैं, यानी जो एनारोबिक बैक्टीरिया जिनको ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट नहीं होती है उन बैक्टीरिया में भी यूजफुल है। अमीनोग्लाइकोसाइड एनारोबिक बैक्टीरिया में यूजफुल नहीं होते हैं, ये भी पॉइंट यहां पर ऐड करना। It is use in respiratory and soft tissue infection, respiratory और सॉफ्ट टिश्यू इन्फेक्शन में बेसिकली क्या होते हैं, यूज होते हैं। Because urinary concentration of the moxifloxacin are low, urine में इनका कंसंट्रेशन बहुत लो है, इसलिए हम कह सकते हैं कि ये यूरिन के द्वारा एक्सक्रीट आउट नहीं हो रहे हैं, यानी रीनल एक्सक्रीशन नहीं होता है। ये पॉइंट आपको क्या करना है स्टूडेंट, याद रखना था। Next question, which of the following is not a fluoroquinolones? इनमें से कौन से ड्रग्स हैं जो फ्लोरोक्विनोलोन्स कैटेगरीज के हैं ही नहीं। अभी तो मैंने दो क्वेश्चन पहले क्लासिफिकेशन याद करवाया था, क्लासिफिकेशन का मैंने ट्रिक्स भी दिया था कि फर्स्ट जनरेशन फ्लोरोक्विनोलोन्स कौन है, सेकंड जनरेशन फ्लोरोक्विनोलोन्स ड्रग्स कौन है, वहीं से तो क्वेश्चन है। गटीफ्लोक्सासिन, गेमीफ्लोक्सासिन, जेंटामिसिन और स्पारफ्लोक्सासिन, इनमें से कौन से ड्रग फ्लोरोक्विनोलोन्स नहीं है। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है स्टूडेंट, इसको जल्दी से जल्दी आप सॉल्व करके यानी कमेंट करके बताइए क्या होंगे करेक्ट आंसर। गेटीफ्लोक्सासिन, गेमीफ्लोक्सासिन, जेंटामिसिन और स्पारफ्लोक्सासिन। सर जेंटामिसिन, जेंटामिसिन अभी तो मैंने बताया कि एमिनोग्लाइकोसाइड कैटेगरी का ड्रग है। क्या है भाई? एमिनोग्लाइकोसाइड कैटेगरी का ड्रग है सर, ये आपका फ्लोरोक्विनोलोन्स में नहीं आएंगे। बाकी गतिफ्लोक्सासिन, गेमीफ्लोक्सासिन, स्पारफ्लोक्सासिन, ये तीनों के तीनों क्या है, सेकंड जनरेशन फ्लोरोक्विनोलोन्स ड्रग है बेटा। तो यहाँ पर एक्सेप्शन पूछा जा रहा था, यानी कि not a fluoroquinolones, तो जेंटामिसिन यहाँ पर क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो जेंटामिसिन आपका क्या हो जाता है, एमिनोग्लाइकोसाइड का है, ये आपका फ्लोरोक्विनोलोन्स का कैटेगरीज का फर्स्ट जनरेशन और सेकंड जनरेशन का ड्रग है।
Next question, aminoglycoside not preferred as a second line anti TB. Aminoglycoside को प्रीफर्ड नहीं किया जाता है second line anti TB drug के रूप में। आ, कौन से ड्रग को? जेंटामिसिन को, सिप्रोफ्लोक्सासिन को, केनामाइसिन, कैप्रियोमाइसिन। तो aminoglycoside not preferred as a second line anti TB, यानी एमिनोग्लाइकोसाइड को हम second line anti TB drug के रूप में प्रीफर्ड नहीं करते। एंटी टीबी ड्रग से ये क्वेश्चन है बेसिकली। और अगर देखा जाए तो अमीनोग्लाइकोसाइड के ड्रग रिलेटेड पॉइंट से ये क्वेश्चन है, जेंटामिसिन, सिप्रोफ्लोक्सासिन, केनामाइसिन, कैप्रियोमाइसिन। तो क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर भाई? जो एंटी टीबी के सेकंड लाइन ड्रग्स में नहीं आएंगे तो जेंटामिसिन बेसिकली। आगे समझ में, जेंटामिसिन, सिप्रोफ्लोक्सासिन तो है ही नहीं, वो तो सिर्फ फ्लोरोक्विनोलोन्स कैटेगरीज का ड्रग है। जेंटामिसिन को second line anti TB drug के रूप में प्रीफर्ड नहीं किया जाएगा, याद रखेंगे। तो सेकंड लाइन ड्रग्स की अगर बात की जाए तो आपको फ्लोरोक्विनोलोन्स में ओफ्लोक्सासिन, लेवोफ्लोक्सासिन, मॉक्सी और सिप्रोफ्लोक्सासिन आ जाएगा। अगर हम अदर ड्रग की बात करेंगे तो thionamide, prothionamide, cycloserine, terizidone, para aminosalicylic acid, rifabutin, rifapentine, ये सारे ड्रग आ जाएंगे। इंजेक्टेबल ड्रग में केनामाइसिन, एमिकेसिन और कैप्रियोमाइसिन आ जाएंगे, लेकिन जेंटामिसिन नहीं है। इंजेक्टेबल ड्रग क्या है? अमीनोग्लाइकोसाइड कैटेगरी के ड्रग है। कौन से? एंटी टीबी ड्रग है। ये फर्स्ट लाइन ड्रग है आपका और ये सेकंड लाइन ड्रग है। फर्स्ट लाइन में आपका क्या है जी? आइसोनियाजाइड, रिफैम्पिसिन, पायराजिनामाइड, रिफैम्ब्यूटॉल और स्ट्रेप्टोमाइसिन है। तो इंजेक्टेबल ड्रग जो अमीनोग्लाइकोसाइड कैटेगरी के ड्रग है उनमें केनामाइसिन, एमिकेसिन, कैप्रियोमाइसिन है, लेकिन आपका जेंटामिसिन नहीं है। That's why यहाँ पर जेंटामिसिन क्या हो जाता है? करेक्ट आंसर हो गया बेटा। True for aminoglycoside. Aminoglycoside के लिए कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं, चार स्टेटमेंट नीचे दिए गए हैं, उनमें से पूछा जा रहा है कि अमीनोग्लाइकोसाइड के लिए कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है, ये आपसे पूछा जा रहा है। बताइए। Act on the bacterial cell wall, bacterial cell wall पे एक्ट होते हैं। Second, are useful against anaerobes, anaerobes के अगेंस्ट ये यूजफुल है। Next, should not be given the patient with renal failure, should not be given with the patient with renal failure. And and next one is damage the cochlear nerve. बताइए अमीनोग्लाइकोसाइड से रिलेटेड कौन सा स्टेटमेंट ट्रू नहीं है? Act on the bacterial cell wall, bacterial cell wall पे एक्ट करते हैं क्या सर? ये प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर हैं, तो सर ये आपके सेल वॉल पे तो एक्ट नहीं करेंगे। ट्रू फॉर एमिनोग्लाइकोसाइड पूछा जा रहा है, तो बैक्टीरियल सेल वॉल पे भी एक्ट नहीं करेंगे। Are useful against anaerobes, anaerobes के अगेंस्ट यूजफुल नहीं है, ठीक है ना। आर यूजफुल अगेंस्ट एनारोब्स नहीं, एनारोबिक्स के अगेंस्ट भी यूजफुल नहीं है। Should not be given the patient with the renal failure, renal failure के साथ नहीं दे सकते क्योंकि नेफ्रोटॉक्सिसिटी कॉज करते हैं। ये तीनों true for aminoglycoside. Damage the cochlear nerve, यहां पर ये क्वेश्चन थोड़ा सा इनकरेक्ट लग रहा है मुझे, ये क्वेश्चन इनकरेक्ट है क्योंकि अमीनोग्लाइकोसाइड के लिए बोला जा रहा है कि true for aminoglycoside act on the bacterial cell wall, नहीं ये तो इनकरेक्ट है। Are useful against anaerobes, anaerobes के अगेंस्ट इसको यूजफुल नहीं कर सकता, ये भी स्टेटमेंट गलत है बिल्कुल। हाँ, should not be given the patient with the renal failure, ये स्टेटमेंट तो ट्रू लग रहा है क्योंकि रीनल फेलुअर यानी वैसे पेशेंट uh, जो है जिनको रीनल फेलुअर है, नेफ्रोटॉक्सिसिटी है, उनको नहीं दे सकते, तो ये भी स्टेटमेंट मुझे ट्रू लग रहा है। Damage the cochlear nerve, cochlear nerve को डैमेज करते हैं, ओटोटॉक्सिसिटी टॉक्सिसिटी कॉज करने के लिए। तो दो स्टेटमेंट यहाँ पे मुझे करेक्ट लग रहा है। चलिए ऑप्शन डी यहाँ पर एक बार इस क्वेश्चन को देख लेंगे थोड़ा सा, आ, क्योंकि ऑप्शन सी भी यहाँ पर आपको करेक्ट लग रहा था, है ना। तो यहाँ पर क्वेश्चन क्या था, ट्रू फॉर, तो ये तीनों तो इनकरेक्ट है क्योंकि सेल वॉल को नहीं, प्रोटीन सिंथेसिस को टारगेट करेंगे, एनारोब्स नहीं, एरोबिक ऑर्गेनिजम्स को टारगेट करेंगे, और patient with the renal failure should not be given, नहीं दे सकते हैं किडनी जो जिनके फेल होते हैं बेसिकली। तो यहाँ पर सी और डी दोनों ऑप्शन सही होने चाहिए। हो सकता है इन दोनों में से बेस्ट आंसर आपका क्या है, कॉक्लियर नर्व है, तो वो देख लेते हैं। तो cochlear nerve damage can produce permanent hearing loss, मैंने आपको बताया था कि ओटोटॉक्सिसिटी के लिए ये नर्व्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं, तो इसलिए यहाँ पर दिया गया है इस ऑप्शन को, बाकी सारी चीजें ठीक है, तो एक बार उसको देख लेना है, ठीक है ना। दोनों ऑप्शन सही थे, सी भी सही था और डी भी ऑप्शन सही था, लेकिन हो सकता है इन दोनों में बेस्ट ऑप्शन कौन सा था, ऑटोटॉक्सिसिटी सबसे ज्यादा ये क्या करते हैं, कॉज करते हैं, इसलिए वहां पर आपको ये क्वेश्चन दिया गया था। अब आता है कि सर अभी तक हमने ESIC प्रिपरेशन या फार्मासिस्ट का प्रिपरेशन नहीं किया, लेकिन हम करना चाहते हैं तो क्या करें। तो आप GDC CLASSES APP पे जाइए और वहां से हमारा एक कोर्स है जी, क्रैश कोर्स के नाम से, उसको आप परचेज कर सकते हैं वन ट्रिपल नाइन, यानी कि आपको एक हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये का मात्र एक कोर्स है, जिसमें आपको 180 प्लस लाइव क्लासेस मिलेंगे, 300 रिकॉर्डेड वीडियोस मिलेंगे, 55 ऑनलाइन टेस्ट सीरीज मिलेंगे, 125 प्रीवियस ईयर एमसीक्यूज मिलेंगे, ई नोट्स आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। ये सारे फीचर्स ओनली वन ट्रिपल नाइन पे आपके लिए क्या होंगे, अवेलेबल होंगे। अगर आप उससे बेहतर, मतलब आप केवल प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो प्रैक्टिस के लिए भी आपके पास क्या है भाई, ट्वेंटी फाइव रुपीज का है ना, बेहतर तो हमारा क्रैश कोर्स ही है। लेकिन अगर आप क्रैश कोर्स से जुड़े हुए हैं और अभी तक आपने प्रैक्टिस नहीं किया है तो ट्वेंटी फाइव रुपीज में आप प्रैक्टिस भी ज्वाइन कर सकते हैं। ऑनलाइन टेस्ट सीरीज है जिसमें 55 टेस्ट आपको मिलेंगे, 20 टॉपिक वाइज मिलेंगे, 20 सब्जेक्ट वाइज मिलेंगे, 5 नॉन फार्मा के मिलेंगे और 10 मॉडल पेपर आपको देखने को मिलेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, <clears throat> Streptomyces fradiae is a source of which drug? Streptomyces fradiae जो है एक बैक्टीरिया, ये स्ट्रेप्टोमाइसिस यानी कि आपका एक माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, ये किस ड्रग का सोर्स है? ब्लियोमाइसिन का, नियोमाइसिन का, कैर्बेनिसिलिन का और केनामाइसिन का। बताइए स्ट्रेप्टोमाइसिस फ्रेडी है ना किसका सोर्स है? नियोमाइसिन, कार्बेनिसिलिन, केनामाइसिन और ब्लियोमाइसिन। चार ऑप्शंस आपके पास है। अमीनोग्लाइकोसाइड कैटेगरी के ड्रग का ये ऑप्शंस हैं। तो किन के सोर्स है, यानी कि नेचुरल सोर्सेस की अगर बात की जाए तो सर यहाँ पर आपके जो नियोमाइसिन है, मैंने आपको बताया था कि न्यू फ्रेम में इनका फोटो लग गया, तो न्यू यानी नियोमाइसिन फ्रेम से हो जाएगा फ्रेडी, फ्रेडी करके इसको हम क्या कर सकते हैं, इनको याद कर सकते हैं, है ना। माइक्रोबायोलॉजिकल एंड देयर रिसोर्सेज जो है, यानी उनका जो सोर्स है वहां से एंटीबायोटिक्स एंड देयर सोर्स, इनसे हम ट्रिक से इनको क्या कर सकते हैं, याद कर सकते हैं। तो स्ट्रेप्टोमाइसिस फ्रेडी याद रखना, जेंटामाइसिन का है माइक्रोस्पोरा परपुरिया, स्ट्रेप्टोमाइसिन में स्ट्रेप्टोमाइसिस ग्राइसियस, केनामाइसिन का है केनामाइसेप्टिकस, टोब्रामाइसिन का आपका टेनिब्रारियस, सिसोमाइसिन का है आपका जी इनियोनसिस, नियोमाइसिन का है आपका फ्रेडी, फ्रेमाइसेटिन का आपका जी लेवेंडुएले और पैरोमाइसिन का आपका है जी रेमोसस वार। याद करोगे। चलिए टेबल इंपॉर्टेंट है, वहां से क्वेश्चन आ सकते हैं। Next question, streptomycin is effective against. Streptomycin क्या है जी? तो सर हमारा ये एमिनोग्लाइकोसाइड कैटेगरी का ड्रग है। ये इफेक्टिव किसके अगेंस्ट है? Gram positive bacteria only, gram negative bacteria only, gram positive bacteria and gram negative bacteria both and effective against virus. किसके अगेंस्ट इफेक्टिव है जी? स्ट्रेप्टोमाइसिन एमिनोग्लाइकोसाइड कैटेगरी इसका ड्रग है। बार बार ये क्वेश्चन कभी हम देख रहे हैं, एमिनोग्लाइकोसाइड बार बार रिपीट हो रहा है, तो बताइए ये तो आंसर आपको आना चाहिए, जल्दी से कमेंट करेंगे। Streptomycin is effective against gram positive, gram negative, gram positive and negative both and effective against virus. तो सर ये तो ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव दोनों के अगेंस्ट होते हैं, बस एनारोबिक बैक्टीरिया के अगेंस्ट नहीं होते हैं। एरोबिक होंगे चाहे वो ग्राम पॉजिटिव हो चाहे ग्राम नेगेटिव हो, क्योंकि ये क्या होते हैं, ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम एक्टिविटी शो करने वाले ड्रग्स के अंडर में आते हैं। तो स्ट्रेप्टोमाइसिस जो ग्रासियस इनको हम ऑब्टेन करते हैं, gram positive as well as gram negative दोनों टाइप ऑफ बैक्टीरिया जो होते हैं उनको ये टारगेट करते हैं। लेकिन याद रखना एरोबिक बैक्टीरिया होना चाहिए, यानी वैसे बैक्टीरिया जो ऑक्सीजन यूज करते हैं वो बैक्टीरिया होने चाहिए। एनारोबिक बैक्टीरिया के अगेंस्ट इनका एक्शन बहुत ही कम होता है। Next question, which drug is the least nephrotoxic aminoglycoside? यानी नेफ्रोटॉक्सिसिटी और ऑटोटॉक्सिसिटी दो एडवर्स इफेक्ट है एमिनोग्लाइकोसाइड का, जो मेजर एडवर्स इफेक्ट है। इसके अलावा हमने न्यूरोटॉक्सिसिटी वगैरह भी अभी हम लोगों ने डिस्कस किया था, लेकिन दो मेजर एडवर्स इफेक्ट है, एक ऑटोटॉक्सिसिटी यानी हियरिंग लॉस करना यानी कि सुनाई कम देना, और नेफ्रोटॉक्सिसिटी यानी कि नेफ्रॉन को डैमेज करना, ये मेजर दो एडवर्स इफेक्ट है। तो कौन से अमीनोग्लाइकोसाइड के पास जो नेफ्रोटॉक्सिसिटी वाली प्रॉपर्टी है वो सबसे कम है, ये पूछा गया है क्वेश्चन। एमिकेसिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन, जेंटामिसिन, केनामाइसिन, चार ऑप्शन है आपके सामने। Which drug is the least nephrotoxic aminoglycoside? Nephrotoxic aminoglycoside की प्रॉपर्टी किस ड्रग के पास सबसे कम है, ये क्वेश्चन है। एमिकेसिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन, जेंटामिसिन, केनामाइसिन। तो सर यहां पर स्ट्रेप्टोमाइसिन के पास याद रखना स्टूडेंट सबसे कम अगर कोई नेफ्रोटॉक्सिसिटी अमीनोग्लाइकोसाइड कैटेगरी का कोई ड्रग अगर शो करता है तो वो आपका आंसर क्या है, स्ट्रेप्टोमाइसिन है। तो स्ट्रेप्टोमाइसिन के पास आपको याद रखना नेफ्रोटॉक्सिसिटी बहुत कम है, सिंगल प्लस दिया गया है। जेंटामिसिन के पास नेफ्रोटॉक्सिसिटी ज्यादा है, केनामाइसिन के पास भी ज्यादा है, टोब्रामाइसिन के पास भी ज्यादा है, एमिकेसिन, सिसोमाइसिन और नेटलीमाइसिन के पास भी डबल पॉजिटिव का मतलब है ज्यादा है, एक पॉजिटिव का मतलब है कम है। कॉज तो करते हैं लेकिन क्या करते हैं, कम करते हैं। वैसे ही आपको ऑटोटॉक्सिसिटी का भी दिया गया कि कौन सा ड्रग कौन ऑटोटॉक्सिसिटी कॉज करते हैं। अगर डबल पॉजिटिव है तो ज्यादा ऑटोटॉक्सिसिटी और सिंगल पॉजिटिव है तो लिस्ट ऑटोटॉक्सिसिटी आपको याद रखना है, ठीक है। Next question, which drug is second generation of fluoroquinolones? Fluoroquinolones categories का सेकंड जनरेशन ड्रग। तो फर्स्ट जनरेशन अभी मैंने आपको ट्रिक से याद करवाया था। ऑप्शन है सिप्रोफ्लोक्सासिन, नॉरफ्लोक्सासिन, लीवोफ्लोक्सासिन और आपका ओफ्लोक्सासिन। बताइए सेकंड जनरेशन ड्रग आपसे पूछा जा रहा है फ्लोरोक्विनोलोन्स। तो फर्स्ट जनरेशन में क्या था, मैंने ट्रिक्स दिया था कि नोरा फतेही को कॉप लेकर के गया, कॉप मतलब सी ओ पी यानी पुलिस, है ना। तो नोरा से norfloxacin, C for ciprofloxacin, O for ofloxacin and P for P for pefloxacin. ये चार ड्रग्स जो मैंने आपको बताया बेटा वो क्या है, फर्स्ट जनरेशन है। इसके अलावा जो भी है सेकंड जनरेशन है। तो सिप्रोफ्लोक्सासिन सर फर्स्ट जनरेशन है, नॉरफ्लोक्सासिन सर फर्स्ट जनरेशन है, ओफ्लोक्सासिन सर फर्स्ट जनरेशन है, लीवोफ्लोक्सासिन तो हमारे ट्रिक्स में अभी नहीं आया था सर, यानी यही सेकंड जनरेशन ड्रग है। ये भी याद रखना लीवोफ्लोक्सासिन वो एंटीबायोटिक्स है या वो ओरली ड्रग है जिनकी बायो अवेलेबिलिटी अराउंड 100% होती है। ये भी याद रखना, ये वो ड्रग है जो बायो अवेलेबिलिटी अराउंड कितनी होती है मैक्सिमम, यानी अराउंड 100% ओरल बायो अवेलेबिलिटी ड्रग का 100% होना इंपॉसिबल होता है बेटा, है ना। आपने बायो अवेलेबिलिटी में सर ने आपको बताया होंगे इस पॉइंट्स को। तो लीवोफ्लोक्सासिन के पास अराउंड 100% बायो अवेलेबिलिटी होता है। सेकंड जनरेशन ड्रग है, याद रखना, फर्स्ट जनरेशन सेकंड जनरेशन अभी मैंने आपको याद भी करवा दिया ट्रिक्स से, ठीक है। Next question, mechanism of streptomycin action is through inhibition of. Streptomycin का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, ये किसको इनहिबिट करते हैं? क्या इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं सर? इतने सिंपल क्वेश्चन आते हैं सर? बिल्कुल इसी टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, यहीं से आपको क्वेश्चंस बनते हैं कीमोथेरेपेटिक्स वाले पार्ट से। तो mechanism of streptomycin action is through inhibition of, mechanism of action जो है स्ट्रेप्टोमाइसिन का, ये कैसे देते हैं, किसको इनहिबिट करके देते हैं? सेल वॉल सिंथेसिस इनहिबिशन है, प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर है, आरएनए डीएनए सिंथेसिस इनहिबिटर है, या सेल मेम्ब्रेन परमिएबिलिटी को अल्टर करते हैं। तो अभी शुरू से ही, यानी आज के मैराथन क्लास से ही पढ़ते आ रहे हैं कि अमीनोग्लाइकोसाइड कैटेगरी के जितने भी ड्रग होंगे वो सबके सब क्या होंगे, प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर होंगे। थर्टी एस राइबोसोम पे जाकर के बाइंड करेंगे और क्या करते हैं, एमआरएनए की मिसरीडिंग करवाते हैं, यानी कि इनिशिएशन प्रोसेस को फ्रीज करते हैं। यही तो उनका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन जो मैंने चार पॉइंट बताया वही है। तो प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर होगा ना। तो अगर स्ट्रेप्टोमाइसिन की बात की जाए तो सर स्ट्रेप्टोमाइसिन अमीनोग्लाइकोसाइड कैटेगरी का ड्रग है, और अमीनोग्लाइकोसाइड क्या करता है, तो प्रोटीन सिंथेसिस को टारगेट करता है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन भी सही हो जाएंगे। प्रोटीन सिंथेसिस को टारगेट करते हैं, थर्टी एस राइबोसोम पे जाकर के बाइंड करते हैं। ये सारे पॉइंट अभी मैंने आपको बता दिया। अब अगर आप ESIC क्लास से जुड़ना चाहते हैं और बगैर किसी चार्ज के, यानी फ्री बैच आपके लिए है, करना कुछ नहीं है, ऐप स्टोर या तो जो आपका प्ले स्टोर है वहां पर जाना है, वहां से GDC CLASSES APP download करना है, बैच पे जाना है, बैच पे आपको प्लस का साइन मिलेगा, उसको क्लिक करेंगे, बैच कोड पूछा जाएगा ESIC 23, वहां पर बैच कोड आपको डालना है, आप हमसे फ्रीली जुड़ जाएंगे। वहां पर आपको ई नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे, कुछ कॉम्पिटेटिव वीडियोस, कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स, ये सारी चीजें आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में प्रोवाइड किया जाएगा बेटा। सबसे इंपॉर्टेंट कि आप हमसे यानी जीडीसी से जुड़ जाओगे, जीडीसीएन फैमिली के अंडर में आ जाओगे, जितनी भी नोटिफिकेशन ऑल ओवर इंडिया में फार्मासिस्ट, ईएसआईसी या ड्रग इंस्पेक्टर या अदर स्टेट लेवल फार्मासिस्ट के रिक्रूटमेंट आएगी तो वो आपको इन्फॉर्म यानी नोटिफिकेशन आपको ऐप के थ्रू मिल जाएगा। तो जरूर जुड़िए, इस ऐप को जरूर डाउनलोड कीजिए। हर फार्मा एस्पायरेंट के पास ये वाली ऐप तो होनी ही चाहिए। Next question, mechanism of action of fluoroquinolones is, fluoroquinolones का मैकेनिज्म ऑफ एक्शंस क्या है भाई? Mechanism of action of fluoroquinolones, fluoroquinolones का मैकेनिज्म ऑफ एक्शंस क्या है? Inhibit cell wall synthesis, inhibit DNA synthesis, interfere with the intermediate metabolism and none of these. तो सर अगर मैं बात करूं फ्लोरोक्विनोलोन्स की तो ये क्या है? अभी मैंने आपको बताया था कि फ्लोरोक्विनोलोन्स क्या करते हैं, डीएनए गायरेज इनहिबिटर है in case of gram negative, और डीएनए टोपोआइसोमरेज 4 इनहिबिटर है in case of gram positive. यहां पर यानी डीएनए, डीएनए का मतलब समझ में आ रहा है ना, गायरेज और टोपोआइसोमरेज सर यहां पर क्या होंगे, तो ये डीएनए के सिंथेसिस को इनहिबिट करेंगे। हमने सेकंड या थर्ड क्वेश्चन ही आज वाली मैराथन में सॉल्व किया था कि DNA gyrase in case of gram negative और DNA topoisomerase 4 in case of gram positive fluoroquinolones category का ड्रग क्या करते हैं, उसको इनहिबिट करते हैं, यानी डीएनए सिंथेसिस इनहिबिटर के अंडर में आएँगे। ग्राम निगेटिव के केस में डीएनए गायरेज को और टोपोआइसोमरेज फोर को in case of gram positive. ये मैंने आपको क्या किया था स्टूडेंट, क्लियर किया था, ठीक है। Next question, aminoglycoside used by inhalational route in cystic fibrosis. क्या करा, aminoglycoside used by inhalational route. Aminoglycoside को हम क्या करते हैं, यूज्ड करते हैं कौन से रूट से, इनहेलेशन यानी इनहेल करते हैं बाय नोज, है ना। रूट इन सिस्टिक फाइब्रोसिस, किसमें, किस केस में, सिस्टिक फाइब्रोसिस में। कौन सा एमिनोग्लाइकोसाइड को हम इनहेल करते हैं, टोब्रामाइसिन, नियोमाइसिन, पैरोमोमाइसिन और केनामाइसिन। चार ड्रग हैं। किस ड्रग को हम सिस्टिक फाइब्रोसिस के केस में इनहेल करते हैं, यानी नोज के द्वारा, नाकों के द्वारा उसको क्या करते हैं, अंदर लेते हैं। यह क्वेश्चन है। तो aminoglycoside used by inhalational route in cystic fibrosis. Cystic fibrosis में किसके द्वारा हम इसको इनहेल करते हैं, टोब्रामाइसिन, नियोमाइसिन, पारोमोमाइसिन, केनामाइसिन। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, टोब्रामाइसिन। याद रखना स्टूडेंट, टोब्रामाइसिन को सिस्टिक फाइब्रोसिस में हम यूज करते हैं और बेसिकली इस केस में हम इनको क्या करते हैं, इनहेल करते हैं। क्या करते हैं जी, इनहेल करते हैं, यानी कि इनको हम क्या करते हैं, इनहेलेशनल रूट से लेते हैं। तो tobramycin inhalation inhalation is used to treat lung infection in patient with cystic fibrosis. Cystic fibrosis patient के साथ it is breathed into the lungs through the mouth to treat infection caused by the Pseudomonas aeruginosa bacteria. Pseudomonas aeruginosa bacteria जो है वो जो कॉज्ड करता है आपका माउथ, जो आपका सिस्टिक फाइब्रोसिस है, उसमें हम इनको क्या करते हैं, बेसिकली यूज करते हैं। Next question, the aminoglycoside that can be used in amoebiasis. Amoebiasis के केस में अमीबिक इन्फेक्शन है, दो आपने पढ़ा होगा, एक अमीबिक डिसेंट्री और एक आपने पढ़ा होगा अमीबियासिस, यानी जो अमीबा हमारी बॉडी में दो तरह के इन्फेक्शन यानी दो तरह के डिजीज कॉज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, एक अमीबियासिस और एक क्या होता है जी, अमीबिक डिसेंट्रीज होते हैं। तो अमीबियासिस में कौन से अमीनोग्लाइकोसाइड को हम यूज करते हैं, यानी अमीनोग्लाइकोसाइड एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज है यानी एंटीबायोटिक्स है, लेकिन इसके अलावा ये एंटी अमीबिक एक्शन भी शो करते हैं, यानी एंटी अमीबिक प्रॉपर्टीज भी उनके पास है। अमीबियासिस में भी हम यूज कर सकते हैं। यहाँ पर कौन से एमिनोग्लाइकोसाइड को यूज कर सकते हैं, ये क्वेश्चन है। पारोमोमाइसिन, फ्रेमाइसेटिन, एमिकेसिन और निटलीमाइसिन, चार ड्रग हैं, पारोमोमाइसिन, फ्रेमाइसेटिन, एमिकेसिन और निटलीमाइसिन। बताइए कौन सा है भाई? तो which one of the aminoglycoside can be use in amoebiasis? तो सर यहाँ पर हम पारोमोमाइसिन को क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं, यानी एंटी अमीबिक ड्रग भी जब आप पढ़ोगे तो उस केस में भी आपको पारोमोमाइसिन देखने को मिलेंगे। तो पारोमोमाइसिन के पास एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज तो है ही, साथ ही साथ में एंटी अमीबिक यानी कि अमीबियासिस के केस में भी क्या होंगे स्टूडेंट, यूज होंगे। ये एक्स्ट्रा प्रॉपर्टीज है पारोमोमाइसिन एमिनोग्लाइकोसाइड कैटेगरीज के ड्रग को, वो आपको क्या करना है, याद रखना है। तो अमीनोग्लाइकोसाइड ओरल पारोमोमाइसिन है जी, poorly absorbed and may be use for the treatment of non invasive amoebiasis. जो आपका क्रिप्टो, जो, जो आपका क्रिप्टो सोरिडियोसिस जो है आपका ट्राइकोमोनियासिस है, जीआरडीएसिस है, यानी ट्राइकोमोनिया के केस में, जीआरडीआ के केस में, इन सब में इनको हम क्या करते हैं बेसिकली in whom other agents are contraindicated, यानी इन केस में अगर कोई दूसरा एजेंट कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है यानी उनको हम नहीं दे सकते हैं, लेकिन हम अमीनोग्लाइकोसाइड का पैरोमोमाइसिन को इन केस में यूज कर सकते हैं जहां पर दूसरे ड्रग क्या है, कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है, पैरोमोमाइसिन क्या हो रहे हैं, यूज हो रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है nalidixic acid is primarily active against. Nalidixic acid तो पहले क्या था, देखो फ्लोरोक्विनोलोन्स पहले नहीं था, पहले कौन सा ड्रग था, क्विनोलोन्स ड्रग था, यानी पहले क्विनोलोन रिंग था तो क्विनोलोन्स ड्रग था, उसके उसी क्विनोलोन रिंग्स में हमने क्या किया, फ्लोरीन को ऐड करके फ्लोरोक्विनोलोन्स बनाया। तो जो क्विनोलोन्स एंटीबायोटिक्स था बेटा, यानी क्विनोलोन जो एंटीबैक्टीरियल ड्रग था उस, उसका एग्जाम्पल क्या है, नैलिडिक्सिक एसिड। क्या नाम है उसका, नैलिडिक्सिक एसिड। ये क्या है, क्विनोलोन्स कैटेगरी के ड्रग्स हैं। लेकिन इस नैलिडिक्सिक एसिड का एडवर्स इफेक्ट बहुत ज्यादा था, स्पेक्ट्रम ऑफ एक्टिविटी बहुत कम था, यानी ये बहुत ही कम बैक्टीरिया को इनहिबिट करता था, लेकिन एडवर्स इफेक्ट बहुत ज्यादा कॉज करता था। That's why उनके स्ट्रक्चर में चेंजेस किया गया और उनको फ्लोरोक्विनोलोन्स में क्या किया गया, कन्वर्ट किया गया। क्या किया गया, फ्लोरोक्विनोलोन्स में कन्वर्ट किया गया। तो ये नैलिडिक्सिक एसिड जो है वो प्राइमरली किसके अगेंस्ट एक्टिव है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो cocci, bacilli, gram positive bacteria and gram negative bacteria, किसके अगेंस्ट नैलिडिक्सिक एसिड यानी जो क्विनोलोन्स कैटेगरी के जो ड्रग्स होते हैं जो बाद में फ्लोरोक्विनोलोन्स में कन्वर्ट हो गए, तो वो किसके अगेंस्ट एक्टिव है, तो याद रखना है सर जो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है उसके अगेंस्ट ये क्या थे, एक्टिव थे, है ना, ये आपको एक्टिव थे। तो nalidixic acid is effective primarily against gram negative bacteria with minor anti gram positive activity, यानी कुछ ग्राम पॉजिटिव को भी ये टारगेट करते थे। In lower concentration it act in a bacteriostatic manner, यानी अगर लो कंसंट्रेशन में यूज करोगे तो बैक्टीरिया के ग्रोथ को केवल इनहिबिट करेंगे, यानी बैक्टीरियोस्टैटिक प्रॉपर्टी था that inhibit the growth and reproduction, यानी बैक्टीरिया की रिप्रोडक्शन, बैक्टीरिया की ग्रोथ को केवल क्या करते थे, टारगेट करते थे, ठीक है, nalidixic acid. Next question, which drug is prototype of fluoroquinolones? कौन से ड्रग है जो प्रोटोटाइप है, यानी प्रोटोटाइप का मतलब होता है कि सबसे ज्यादा जो यूज होते हैं, है ना। तो फ्लोरोक्विलो-, फ्लोरोक्विनोलोन्स कैटेगरी एंटीबायोटिक्स जो आपका है उस कैटेगरी में कौन से ड्रग हैं जो प्रोटोटाइप है, सिप्रोफ्लोक्सासिन, नॉरफ्लोक्सासिन, लीवोफ्लोक्सासिन, नैलिडिक्सिक एसिड। यहां पर क्वेश्चन है जी, सिप्रोफ्लोक्सासिन, नॉरफ्लोक्सासिन, लीवोफ्लोक्सासिन, नैलिडिक्सिक एसिड, कौन से ड्रग हैं जो प्रोटोटाइप कैटेगरीज के ड्रग्स के रूप में हम यूज करते हैं, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। तो सर यहां पर अगर हम फ्लोरोक्विनोलोन्स की बात करें तो सिप्रोफ्लोक्सासिन बेटा सबसे ज्यादा यूज होते हैं, यानी एज अ प्रोटोटाइप ड्रग के रूप में हम इनको क्या करते हैं, यूज करते हैं। ये आपको पॉइंट क्या करना है, याद रखना। तो सिप्रोफ्लोक्सासिन यहां पर क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए यहां पर क्या हो जाएंगे, करेक्ट हो जाएंगे। तो सिप्रोफ्लोक्सासिन प्रोटोटाइप ड्रग है, it is the most potent first generation fluoroquinolones है, मोस्ट पोटेंट ड्रग है फर्स्ट जनरेशन कैटेगरीज का फ्लोरोक्विनोलोन्स का, active against broad range of bacteria, broad range of bacteria के अगेंस्ट ये एक्टिव है। The most susceptible ones are aerobic gram negative bacilli, सबसे ज्यादा ससेप्टेबल इनमें कौन है, ग्राम नेगेटिव बैसिलाई जो आपका है वो सबसे ज्यादा इनमें क्या है जी, ससेप्टेबल है। द एंट्रोबैक्टीरियासी एंड निसेरिया भी इनसे क्या है जी, ससेप्टेबल है। Next question, fluoroquinolones inhibit topoisomerase 4 in which type of bacteria? Fluoroquinolones दो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन शो करते हैं, एक आपका क्या है जी, डीएनए गायरेज एंजाइम को टारगेट करते हैं और एक डीएनए टोपोआइसोमरेज 4 को टारगेट करते हैं। तो डीएनए गायरेज को किस केस में टारगेट करते हैं और डीएनए टोपोआइसोमरेज फोर को किस केस में? Gram negative bacteria, gram negative bacteria, both A and B, none of this, gram positive, gram negative, बताइए किसमें? तो अभी तो अपन सॉल्व किए थे ना कि DNA gyrase in case of gram negative और आपका topoisomerase four in case of gram positive. तो फ्लोरोक्विनोलोन्स जो हैं वो टोपोआइसोमरेज फोर को इनहिबिट करते हैं in case of gram positive bacteria, याद रखना इस एंजाइम्स को। ऑप्शन ए यहाँ पर क्या हो जाएंगे स्टूडेंट, करेक्ट हो जाएंगे। अभी हम लोगों ने पढ़ा था कि DNA gyrase in case of gram negative bacteria and topoisomerase in case of gram positive bacteria, ठीक है। Next question, drug that can cause cartilage damage in children. वो ड्रग्स जो कार्टिलेज को डैमेज करते हैं कहां पर, चिल्ड्रन में बेसिकली, वो कौन से ड्रग हैं? आपका कॉट्रीमॉक्साजोल, पेनिसिलिन, सिप्रोफ्लोक्सासिन या आपका मेट्रोनिडाजोल। कौन से ड्रग हैं जो चिल्ड्रेंस को अगर हम उनको हम देंगे तो चिल्ड्रेंस में कार्टिलेज को डैमेज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। यानी drug that can cause cartilage damage in children is cotrimoxazole, penicillin, ciprofloxacin, metronidazole. कौन से ड्रग्स आएंगे बेटा? यानी drugs that can cause cartilage damage in children, cartilage damage cause करते हैं चिल्ड्रेन में, तो सर यहाँ पे हमारा जो ड्रग होगा वो सिप्रोफ्लोक्सासिन होंगे। कौन से ड्रग होंगे? सिप्रोफ्लोक्सासिन ड्रग बेसिकली यहाँ पर कार्टिलेज डैमेज में क्या होंगे, चिल्ड्रंस में बेसिकली रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो fluoroquinolones are used in paediatric patient world wide. However, due to the cartilage damage in young animals and they are not approved for the children under 18 years uh, age for the most indication. तो कार्टिलेज को ये डैमेज करते हैं, यानी जो आपका जॉइंट्स पे जो, जॉइंट्स पे जो कार्टिलेज प्रेजेंट है उनको ये डैमेज करते हैं। दैट्स वाई फ्लोरोक्विनोलोन्स को हम पीडियाट्रिक्स पेशेंट को नहीं देते हैं, ठीक है ना, यानी छोटे बच्चों को नहीं देते हैं। नेक्स्ट है the first choice of empiric treatment of typhoid fever, यानी टाइफॉइड फीवर में लास्ट क्वेश्चन है आज का, यानी कि जो हमारा मैराथन सीरीज है, इस मैराथन सीरीज का आ, जो जिसमें हम लोगों ने आज फ्लोरोक्विनोलोन्स और अमीनोग्लाइकोसाइड कैटेगरीज के ड्रग्स को चूज किए थे, तो इस टॉपिक का लास्ट क्वेश्चन है आज के मैराथन सीरीज का, the first choice for empiric treatment of typhoid fever. Typhoid का फीवर हो तो उस केस में फर्स्ट चॉइस ऑफ ड्रग कौन से यूज होंगे? क्लोरामफेनिकॉल, कोट्रीमोक्साजोल, सिप्रोफ्लोक्सासिन, एम्पीसिलिन। अगर टाइफाइड फीवर की बात की जाए स्टूडेंट तो टाइफाइड फीवर में फर्स्ट चॉइस ड्रग की बात की जा रही है तो सर सिप्रोफ्लोक्सासिन यहां पर क्या होंगे, यूज होंगे as a first choice drug के रूप में। तो ऑप्शन सी याद रखना, टाइफाइड फीवर में जो विडाल टेस्ट से हम डायग्नोस करते हैं जिसको, और सिप्रोफ्लोक्सासिन यूज होता है। तो antibiotics that may be given for the typhoid fever are fluoroquinolones. These antibiotics including ciprofloxacin may be the first choice. Uh, they stop bacteria from the copying themselves, यानी बैक्टीरिया के मल्टीप्लिकेशंस को क्या करते हैं, इनहिबिट करते हैं। तो यहाँ पर आपको सिप्रोफ्लोक्सासिन क्या करना है, याद रखना है। ये हमारा क्या हो गया स्टूडेंट, तो सर एमिनोग्लाइकोसाइड और हमारा जो फ्लोरोक्विनोलोन्स कैटेगरी का जो क्वेश्चन था हमारा वो क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। मिलते हैं स्टूडेंट अगले मैराथन में अगले कॉन्सेप्ट यानी अगले टॉपिक्स के साथ। Thank you everyone for watching GDC and supporting GDC. Thank you once again.